हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल है स्टडी ज्ञान पे। तो आज की वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं आपके यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा यानी कोटा विश्वविद्यालय के। हम यहाँ पर जो BSc 1st year है आपके BSc 1st year में आज जो सब्जेक्ट होता है आपकी केमिस्ट्री सब्जेक्ट यानी रसायन विज्ञान, तो उसके हम यहाँ पर न्यू सिलेबस के ऊपर बात करने वाले। जो अभी यूनिवर्सिटी ने आपकी जो सेशन है आपके 2023-24 का, उसका न्यू सिलेबस जारी किया है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। साथ में इसके Exam Pattern के ऊपर भी बात करेंगे। आप सबको ये तो पता ही है कि इस साल से ही आपकी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत आपके फर्स्ट ईयर में सेमेस्टर सिस्टम है वो लागू कर दिया गया है। यानी आपके एक साल में आप कितनी बार एग्जाम कराए जाएंगे, दो बार आपके एग्जाम होंगे, Semester 1st और Semester 2nd। आप सबको ये पता ही होगा। और ये भी बता देते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को डाउट होता है और मैंने हर वीडियो में बताया है कि जो ये सेमेस्टर सिस्टम है वो रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए भी होने वाला है, साथ में नॉन कॉलेज यानी जिसे हम प्राइवेट स्टूडेंट्स भी कहते हैं तो उन स्टूडेंट्स के लिए भी होने वाला है। लगभग ये सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भी फर्स्ट ईयर में इस साल से काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को ये डाउट होता है कि सर हम तो प्राइवेट स्टूडेंट्स हैं, हमें भी सेमेस्टर के रूप में एग्जाम देना होगा। तो जी हाँ, इस साल यूनिवर्सिटी ने कहा है कि चाहे वो रेगुलर स्टूडेंट्स हो चाहे वो प्राइवेट स्टूडेंट्स हो, सभी को ही सेमेस्टर सिस्टम से यहाँ पर आपको एग्जाम देना है। तो आज का वीडियो आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो सभी स्टूडेंट्स पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। इसमें हम पूरे Exam Pattern के ऊपर बात करने वाले, न्यू सिलेबस के ऊपर बात करने वाले। तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसलिए आप इस सेशन को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। साथ में जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए, सबसे पहले तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब और पास में जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी हम यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से रिलेटेड अपडेट लाते हैं वो आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड हो पाती है। साथ में जो आप हमारे टेलीग्राम चैनल है AR STUDY GYAN के नाम से, उसे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जहाँ पर आपको यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से रिलेटेड अपडेट मिलती रहती है, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं। यहाँ पर आपके देखिए, यहाँ पर ये चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के आधार पर यहाँ पर आपका ये सिलेबस होने वाला है। तो सबसे पहले आज हम यहाँ पर वीडियो में केमिस्ट्री सब्जेक्ट की बात करने वाले हैं। उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि आपके जो फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर में आपके जो तीन सब्जेक्ट होंगे आपके, उसमें क्या क्या मार्किंग रहने वाली है, यानी उसके कितने नंबर नंबर यहाँ पर आपके होने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप देखिएगा बैचलर ऑफ यहाँ पर साइंस जो आपका बीएससी होता है उसके मैथमेटिक ग्रुप की हम बात करने वाले हैं, और इसी के नीचे अभी यहाँ पर आपको बायोलॉजी ग्रुप का भी मिलेगा। मैथमेटिकल ग्रुप के अंदर आप सबको पता है तीन सब्जेक्ट आपके होने वाले, पीसीएम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स यहाँ पर आपके होने वाले। पहले हम इनकी बात कर लेते हैं, फिर हम जो सीबीजेड यानी आपकी केमिस्ट्री बॉटनी और जूलॉजी उसके ऊपर भी हम यहाँ पर बात करेंगे। तो आप सबको पता है कि आपके फर्स्ट ईयर में दो आपके सेमेस्टर होंगे, first semester and second semester. अभी हम यहाँ पर जब वीडियो बना रहे हैं तब यहाँ पर लग रहा है कि जो आपका फर्स्ट सेमेस्टर है वो लगभग आपका जनवरी में आपके, आप जनवरी या आपके फरवरी में कराया जा सकता है 2024 में आपके। और अगर सेकंड सेमेस्टर की बात करें तो आपका जो सेकंड सेमेस्टर है वो लगभग आपको उसके तीन चार महीने बाद, यानी पॉसिबिलिटी के आधार पर हम कह सकते हैं कि लगभग आपके मई जून के आसपास है वो आपका सेकंड सेमेस्टर कराया जा सकता है। ठीक है, इसे हर ईयर में होगा। आप जब सेकंड ईयर में जाएंगे तो वो आपका कौन सा सेमेस्टर हो जाएगा, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर। फिर आप जब थर्ड ईयर में जाएंगे तो वो कौन सा सेमेस्टर होगा आपका, फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर। ठीक है, तो यहाँ पर पहले आप देखिए फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का यहाँ पर तो जो मैथमेटिकल ग्रुप है यहाँ पर आपके यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स स्टूडेंट्स का आप देखिएगा तो फर्स्ट ईयर में आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर होगा उसमें आपका पहला पेपर होगा फिजिक्स वन। अब फिजिक्स वन के अंदर कौन सा पेपर है तो इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बनाया। हमने फिजिक्स जो आपका सब्जेक्ट है, जो भी फिजिक्स के स्टूडेंट्स है तो उसमें हमने फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर दोनों के ऊपर हमने एक सेपरेट वीडियो में यहाँ पर बात कर रखी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के आपको फिजिक्स से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन उस वीडियो में मिल जाएगी। ऐसे ही जल्दी हम यहाँ पर आपकी आज का वीडियो केमिस्ट्री के ऊपर होने वाला है, फिर नेक्स्ट वीडियो हम मैथ-, मैथमेटिक्स के ऊपर बनाएंगे, यानी मैथ्स के ऊपर बनाएंगे। फिर ऐसे हम बायो वाले स्टूडेंट्स के लिए बॉटनी और जूलॉजी के ऊपर भी यहाँ पर वीडियो लाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा, एक तो होगा आपका फिजिक्स वन यहाँ पर आपका पेपर होने वाला है, और यहाँ पर अगर फिजिक्स वन का हम नाम भी बता दें तो वो मैकेनिक्स का पेपर होगा आपका, यानी यांत्रिकी, जो कि हमने आपको वीडियो में बताया ही था। तो फिजिक्स फर्स्ट होगा जो कि तीन घंटे का पेपर होगा। कितने नंबर का होगा ये यहाँ पर आपको पता है, सेमेस्टर इसका जो थ्योरी एग्जाम होता है वो सत्तर नंबर का, इंटरनल असाइनमेंट तीस नंबर का। इस हिसाब से आपके टोटल मार्क्स कितने होंगे, सौ नंबर का आपका ये पेपर होगा। और पासिंग मार्क्स आप देख सकते हैं, इंटरनल असाइनमेंट में चाहिए बारह नंबर और थ्योरी एग्जाम में सत्तर में से चाहिए आपको ट्वेंटी एट यानी अट्ठाईस नंबर। ओके, इस फिर इसी का प्रैक्टिकल भी होगा जो कि कितने नंबर का होगा, पचास नंबर का प्रैक्टिकल होगा। अब यहाँ पर आप देखिए केमिस्ट्री सब्जेक्ट जो आपका यहाँ पर केमिस्ट्री फर्स्ट है। अब केमिस्ट्री फर्स्ट के अंदर कौन कौन से पेपर आ रहे हैं यहाँ पर आप वो भी देखिएगा। केमिस्ट्री फर्स्ट के अंदर कौन कौन से टॉपिक है वो भी अभी इस वीडियो में हम बताएंगे। तो केमिस्ट्री वन है वो यहाँ पर आपका तीन घंटे का होगा और तीन घंटे में सब तीन नम-, तीस नंबर तो यहाँ पर आपके इंटरनल असाइनमेंट के और सत्तर नंबर यहाँ पर आपका किसका होगा, सेमेस्टर असाइनमेंट का, यानी टोटल कितने नंबर का हो जाता है, हंड्रेड नंबर का यहाँ पर आपकी हो जाता है। हो सकता है कि आज का ये वीडियो थोड़ा लॉन्ग जाएगा, यानी थोड़ा बड़ा ये वीडियो जाएगा, लेकिन इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी हो जाएगी, फिर आपको कोई भी डाउट नहीं रहेंगे। लेकिन ये है कि आपको ये वीडियो पूरा देखना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखिएगा तीस में से कितने नंबर, यहाँ पर बारह नंबर पास होने के लिए चाहिए जो आपका इंटरनल असाइनमेंट होगा आपके कॉलेजेस में, तो वो आपका बारह नंबर यहाँ पर तीस में से आपको बारह नंबर चाहिए यहाँ पर पास होने के लिए। और जो थ्योरी एग्जाम होगा आपका सत्तर नंबर का, तो थ्योरी एग्जाम में आपको ट्वेंटी एट नंबर यहाँ पर पास होने के लिए चाहिए होते हैं। ओके, उसके बाद इसका प्रैक्टिकल भी होगा केमिस्ट्री का, प्रैक्टिकल नंबर वन जो कि छः घंटे का होगा और यहाँ जो कि आपके कॉलेज के आधार पर भी कराया जाता है काफ़ी कॉलेजेस में। और यहाँ पर ये पचास नंबर का यहाँ पर आपके प्रैक्टिकल एग्जाम होगा जिसमें पच्चीस नंबर आपको पास होने के लिए जरूरत होगी। ऐसे देखिएगा आपकी यहाँ पर मैथमेटिक्स वन है। अब मैथमेटिक्स वन है उसका सिलेबस यहाँ पर काफ़ी यहाँ पर वो रखा गया है, क्योंकि इसके अंदर मैथमेटिक्स वन के अंदर कम से कम चार पांच बुक रखी गई है आपकी। वो जब हम मैथमेटिक्स के ऊपर सिलेबस के ऊपर वीडियो बनाएंगे तो उसमें हम अच्छी तरह से एक्सप्लेन करेंगे, तो उससे अच्छी तरह से हम यहाँ पर समझाने वाले हैं। तो आप देखिएगा मैथमेटिक्स वन है उसका तीन घंटे का पेपर होगा, तीस नंबर का वही इंटरनल असाइनमेंट, सेवेंटी नंबर का थ्योरी एग्जाम यानी सेमेस्टर असाइनमेंट जो कि टोटल हंड्रेड नंबर का हो जाएगा, और पासिंग मार्क्स वही यहाँ पर आपके होने वाले, पचास नंबर का आपका इसका प्रैक्टिकल भी मैथ्स में कराया जाएगा। फिर यहाँ पर आप देखिएगा जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स यहाँ पर डाउट हो रहे थे, स्टूडेंट्स को मैंने फिजिक्स वाले वीडियो में भी ये बताया था कि अब आपकी यहाँ पर जो कंपलसरी पेपर है जैसे जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश, अब इन्हें किस में कर दिया गया है, आपके यहाँ पर जो इसके नंबर है आपके मेन मार्कशीट में आपके जुड़ने वाले हैं। हम भी हम यहाँ पर आपको बता देते हैं, आपने ये देखा कि जो आपका फिजिक्स सब्जेक्ट था वो टोटल कितने नंबर का हो गया आपके डेढ़ सौ नंबर का, क्योंकि यहाँ पर सौ नंबर तो थ्योरी एग्जाम के और पचास नंबर आपका प्रैक्टिकल, तो डेढ़ सौ नंबर का ये फिजिक्स सब्जेक्ट हो गया। वैसे यहाँ पर डेढ़ सौ नंबर का आपका कौन सा हो गया, केमिस्ट्री सब्जेक्ट हो गया, और डेढ़ सौ नंबर का क्या हो गया आपका मैथमेटिक्स यहाँ पर हो गया, यानी टोटल कितने नंबर के हो गए डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, यानी साढ़े चार सौ नंबर का यहाँ पर आपके ये एग्जाम हो जाते हैं पीसीएम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री में। ऐसे बायो वाले स्टूडेंट्स के लिए भी उनका केमिस्ट्री सब्जेक्ट यहाँ पर डेढ़ सौ नंबर का, बॉटनी सब्जेक्ट डेढ़ सौ नंबर का, जूलॉजी सब्जेक्ट डेढ़ सौ नंबर का, तो उनके भी चार सौ पचास नंबर हो जाते हैं। एक सेमेस्टर की हम बात कर रहे हैं। और पचास नंबर का आपका यहाँ पर क्या कराया जाएगा आपका जो कंपलसरी पेपर होता है जनरल हिंदी या जनरल इंग्लिश। इसमें क्या करना होगा, जब आप फर्स्ट ईयर का यहाँ पर फॉर्म भरेंगे, फर्स्ट सेमेस्टर का भी कुछ दिनों बाद, तो फर्स्ट सेमेस्टर का आप जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें आपको दिया जाएगा कि आप फर्स्ट सेमेस्टर में जनरल हिंदी का पेपर देना चाहते हैं या जनरल इंग्लिश का, ये आपको चूज़ करना होगा। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में जनरल हिंदी का देना चाहते हैं तो सेकेंड सेमेस्टर में ऑटोमेटिक आपको किसका चूज़ करना होगा, जनरल इंग्लिश का चूज़ करना होगा। और अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में जनरल इंग्लिश चूज़ कर लेते हैं तो सेकंड सेमेस्टर आपको ऑटोमेटिक किसका देना होगा, जनरल हिंदी का देना होगा। यानी दोनों में से आपको एक जो पेपर है वो एक सेमेस्टर के अंदर आपको देना है। ओके, तो 50 नंबर इसके भी ऐड कर देते हैं तो टोटल आपका एक सेमेस्टर कितने नंबर का हो जाएगा, 500 नंबर का आपका एक सेमेस्टर यहाँ पर आपका हो जाएगा। उसी प्रकार से आपका जो सेकंड सेमेस्टर वो कितने नंबर का हो जाएगा, वो भी 500 नंबर का हो जाएगा। इस हिसाब से आपका एक ईयर टोटल फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर को मिला के आपका जो फर्स्ट ईयर है वो टोटल कितने नंबर का हो जाएगा, आपका 1000 यानी 1000 नंबर का यहाँ पर आपके हो जाएगा। आई होप आपको ये समझ में यहाँ पर आ गया होगा, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पर आप देखिएगा जो सेकंड सेमेस्टर अब आपका होगा, सेकंड सेमेस्टर में जब आपका फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के लगभग ही 4-5 महीने बाद ही आपका सेकंड सेमेस्टर करा दिया जाता है, ज़्यादा समय नहीं दिया जाता इसमें। तो जो सेकंड सेमेस्टर ये फिजिक्स सेकंड होगा, वो फिजिक्स सेकंड के अंदर 30 नंबर का इंटरनल असाइनमेंट, 70 नंबर का यहाँ पर आपका ये सेमेस्टर असाइनमेंट, 100 नंबर का आपका पेपर हो जाएगा, वही प्रैक्टिकल होने वाला 50 नंबर का। उसी प्रकार से ये केमिस्ट्री सेकंड होगा। अब केमिस्ट्री सेकंड में कौन कौन से यहाँ पर आपके पेपर आ रहे हैं, कौन कौन से टॉपिक्स है, वो अभी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। और फिजिक्स के लिए तो हमने सेपरेट बना ही दिया है वीडियो, आप देख सकते हैं। और आने वाले में आपको मैथमेटिक्स, बॉटनी और जूलॉजी के भी मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं वही मैथमेटिक्स आपका यहाँ पर 70 नंबर का सेमेस्टर और 30 नंबर का इंटरनल असाइनमेंट हो जाएगा। और आप देख सकते हैं, और यहाँ पर आपको जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी का क्या कराया जाएगा, यहाँ पर कंपलसरी पेपर आपका जो कराया जाता है। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में जनरल हिंदी चूज कर लेते हैं तो सेकंड सेमेस्टर में ऑटोमेटिक वो आपका जनरल इंग्लिश हो जाएगा। और अगर आप जनरल इंग्लिश फर्स्ट सेमेस्टर में देते हैं तो सेकंड आपका जनरल हिंदी हो जाएगा, ठीक है। इस हिसाब से आपका जो सेकंड सेमेस्टर वो भी 500 नंबर का, तो आप देखिएगा फर्स्ट सेमेस्टर के भी 500, सेकंड सेमेस्टर भी 500, तो टोटल आपका फर्स्ट ईयर कितने नंबर का हो जाएगा, 1000 यानी 1000 नंबर का हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। उसके बाद वही सेकेंड ईयर का आ जाता है आपके, फिर यहाँ पर ये थर्ड ईयर का आ जाता है। तो इनके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर बात करने वाले। और वैसे भी अभी हम जब वीडियो बना रहे हैं तो इस साल केवल फर्स्ट ईयर में ही यहाँ पर सेमेस्टर सिस्टम लागू किया गया है। और ये जो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपके जो सेकंड ईयर है और ये थर्ड ईयर का यहाँ पर दिया हुआ है, ये जब आप नेक्स्ट ईयर आएंगे, यानी आप जब अगले साल सेकेंड ईयर में आएंगे तो आपकी ये चीज़ें काम आएगी कि आपको ये थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का सिलेबस, तब तक तो हम आपके लिए ये वीडियो बना ही देंगे। फिर जब आप थर्ड ईयर में जाएंगे तो वो आपका फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर हो जाएगा, तो वो उस समय आपका ये सिलेबस यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। तो इसी एक पीडीएफ में यहाँ पर आपको ये दिया गया है। उसके बाद आप देखिएगा कि अभी हमने मैथमेटिक्स ग्रुप की बात करी थी, यानी आपके जो PCM students, physics, chemistry, maths, अब ये बायोलॉजी ग्रुप का आ जाता है, यानी BCZ यहाँ पर कह सकते हैं या CBZ भी कह सकते हैं, बॉटनी, केमिस्ट्री और जूलॉजी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा वही आपके होने वाला है, ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है। तो केमिस्ट्री सब्जेक्ट आपको वही रहता है दोनों सब्जेक्ट के लिए, यानी आप मैथमेटिक्स वालों के लिए भी और यहाँ पर आपके बायो वाले दोनों के केमिस्ट्री सब्जेक्ट है वो कॉमन होता है।
केवल चेंज क्या होता है, यहाँ पर बॉटनी सब्जेक्ट है, बॉटनी का फर्स्ट वही सत्तर नंबर का सेमेस्टर और इंटरनल इंटरनल असाइनमेंट सत्तर तीस नंबर का, जो कि आपके कॉलेजेस के आधार पर कराए जाते हैं, और सेवेंटी नंबर का आपका थ्योरी एग्जाम होगा, यानी टोटल आपका सौ नंबर का एक पेपर हो जाता है, ठीक है। और इसी का प्रैक्टिकल कितने हो जाएगा, डेढ़ सौ नंबर का, तो सौ और डेढ़ सौ यानी टोटल आपका डेढ़ सौ नंबर का एक पेपर यहाँ पर आपके हो जाता है। फिर वैसे केमिस्ट्री वन होगा जो कि सत्तर नंबर का सेमेस्टर असाइनमेंट और यहाँ पर तीस नंबर का इंटरनल, यानी ये सौ नंबर का पचास का यहाँ पर प्रैक्टिकल, तो डेढ़ सौ नंबर का ये सब्जेक्ट। उसी प्रकार से जूलॉजी भी यहाँ पर डेढ़ सौ नंबर का, यानी साढ़े चार सौ नंबर हो जाते हैं आपके। और यहाँ पर आपको पत, अभी हमने बताया ही है कि जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश, इसका आपका इन दोनों में से एक आपका क्या होगा, आपका कंपलसरी पेपर भी कराया जाएगा। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर में जनरल हिंदी चूज़ करते हैं तो सेकंड सेमेस्टर में ऑटोमेटिक आपको जनरल इंग्लिश का देना होगा, और अगर फर्स्ट सेमेस्टर में आप जनरल इंग्लिश चूज़ करते हैं फॉर्म भरते समय तो सेकंड सेमेस्टर में आपको जनरल हिंदी का देना होगा। यानी आपका एक सेमेस्टर कितने नंबर का हो जाएगा, पाँच सौ नंबर का यहाँ पर आपके हो जाता है। उसी प्रकार से सेकंड सेमेस्टर भी कितने नंबर का हो जाएगा, पाँच सौ नंबर का यहाँ पर आपके हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं केमिस्ट्री, जो आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट है जिसके ऊपर आज वीडियो है, उसके ऊपर हम यहाँ पर बात करते हैं। अभी जो हमने आपको इन्फॉर्मेशन दी वो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को पता नहीं होता, क्योंकि इस साल से सेमेस्टर सिस्टम लागू किया गया है, तो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को यहाँ पर डाउट है, इसलिए हम हर वीडियो में हम ये बात बता रहे हैं आपको, ओके। अब यहाँ पर आप देखिएगा केमिस्ट्री सब्जेक्ट के ऊपर यहाँ पर पर्टिकुलर हम बात करने वाले हैं। तो फर्स्ट ईयर में जो फर्स्ट सेमेस्टर होगा उसमें आपको पता ही, अभी हमने बताया था केमिस्ट्री वन होगा आपका, उसका नाम क्या दिया गया है, केमिस्ट्री वन। अब इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक्स है वो भी हम बताएंगे आपको। उसी प्रकार से यहाँ पर इसका केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल नंबर वन भी होगा, जो कि तीस नंबर का इंटरनल असाइनमेंट होगा, सेवेंटी नंबर का थ्योरी एग्जाम, इस हिसाब से आपके सौ नंबर हो जाएंगे, और पचास नंबर का आपका प्रैक्टिकल, यानी डेढ़ सौ नंबर का आपका यहाँ पर केमिस्ट्री वन हो जाता है आपके, ओके। सत्तर में से यहाँ पर आपको अट्ठाईस नंबर यहाँ पर पास होने के लिए चाहिए, और जो आपका इंटरनल असाइनमेंट है उसमें से तीस में से बारह नंबर यहाँ पर आपको पास होने के लिए चाहिए, ठीक है। और प्रैक्टिकल में से यहाँ पर आपको पचास में से पच्चीस नंबर यहाँ पर पास होने के लिए चाहिए होते हैं। फिर जब आप सेकंड सेमेस्टर में जाएंगे तो जो फर्स्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर की हम बात कर रहे हैं, तो उसमें आपको केमिस्ट्री सेकंड देना होगा, वो भी वही सेम कहानी है कि आपका तीस नंबर का इंटरनल असाइनमेंट, सत्तर नंबर का सेमेस्टर एग्जाम, तो सौ नंबर का यहाँ पर आपका ये हो जाता है, और पचास नंबर का प्रैक्टिकल एग्जाम, तो ये भी आपका डेढ़ सौ नंबर का हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, और सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर इनके ऊपर तो हम यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर बात करने वाले हैं, ओके। तो अब यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं जो आपके सिलेबस के ऊपर, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के डाउट होते हैं कि सर अभी आपने दो नाम बताए हमें, एक तो केमिस्ट्री वन और एक केमिस्ट्री सेकंड, ठीक है। केमिस्ट्री वन आपको कब देना होगा, आपके फर्स्ट सेमेस्टर में देना होगा, और केमिस्ट्री सेकंड आपको कब देना है, आपको सेकंड सेमेस्टर में देना है, ठीक है। तो जो आपका यहाँ पर आप देखिएगा, और ये जो अभी हम ये सिलेबस बताने वाले हैं आपको, ये दोनों स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है, चाहे आप बायोलॉजी स्टूडेंट्स से हो चाहे मैथमेटिकल ग्रुप से हो, आपके दोनों ग्रुप के लिए ये सेम यहाँ पर होने वाला है, क्योंकि सेम ही पेपर बनता है, आपको ये तो पता ही है, ओके। तो यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले हम फर्स्ट सेमेस्टर की बात करते हैं। फर्स्ट ईयर में जो दो सेमेस्टर है, तो हम पहले फर्स्ट सेमेस्टर की बात कर रहे हैं। फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर कौन सा होगा आपका, केमिस्ट्री वन होगा। तो केमिस्ट्री वन के अंदर आपको कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने, कौन कौन से चैप्टर पढ़ने, इसे आप बिल्कुल ध्यान से यहाँ पर देखिएगा। तो आप देखिएगा सबसे पहले तो कि आपका जो केमिस्ट्री वन होने वाला है उसके अंदर आपके तीनों यहाँ पर आपके पेपर आ जाएंगे, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और फिजिकल केमिस्ट्री, यानी अकार्बनिक रसायन, कार्बनिक रसायन और भौतिक रसायन। पहले क्या होता था, इन तीनों के अलग अलग पेपर कराए जाते थे, आई होप आपको पता होगा। तो पहले क्या होता था, एक ही ईयर में आपके तीन पेपर कराए जाते थे। पहला पेपर होता था इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, सेकेंड होता था ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और थर्ड पेपर होता था फिजिकल केमिस्ट्री। लेकिन अब तीनों पेपरों को मिला के ही आपका क्या करा दिया गया, एक पेपर आपका होगा जो कि होगा केमिस्ट्री वन, जो कि आपको Semester 1 में यहाँ पर देना होगा। ओके, अब इससे मिला के तीनों यहाँ पर जो आपके पेपर है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और फिजिकल केमिस्ट्री, इन तीनों को मिला के आपकी पांच यूनिट यहाँ पर बनाई गई है। और फिर पांच यूनिट के अंदर कौन कौन से टॉपिक है आप देखिएगा। पहला सेमेस्टर में यहाँ पर आप देखिएगा, पहली यूनिट आपकी कौन सी है, atomic structure and electronic configuration. Second semester में यहाँ पर सेकंड यूनिट में क्या आएगा आपका, पीरियोडिक टेबल और पीरियोडिक प्रॉपर्टीज। थर्ड यहाँ पर आपका जो यूनिट होगी तो थर्ड यूनिट में आपका कौन सा होगा, basic of organic chemistry. Fourth क्या होगी, स्ट्रो यहाँ पर केमिस्ट्री होने वाली है। और फाइव क्या होगा यहाँ पर, गैसेस स्टेट होने वाली है। तो ये यहाँ पर ये जो पांचों यूनिट है इस इसमें आपके इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी है, ऑर्गेनिक भी है और फिजिकल भी है। तो ये यहाँ पर आपको पांच यूनिट है जो कि आपको Semester 1 में यहाँ पर आपको देनी होगी। आई होप आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। और यहाँ पर जो प्रैक्टिकल एग्जाम में कौन कौन से टॉपिक दिए गए, तो ये प्रैक्टिकल एग्जाम के आपके टॉपिक है। काफ़ी यहाँ पर जो कॉलेजेस है वो अपने आधार पर भी यहाँ पर प्रैक्टिकल एग्जाम कराए जाते हैं, उनके आधार पर यहाँ पर उनके टॉपिक्स भी होते हैं। ओके, अब यहाँ पर आप देखिएगा, अब ये किसका सेकंड सेमेस्टर का होने वाला है। आपको जो फर्स्ट ईयर में सेकंड सेमेस्टर है, जो कि फर्स्ट सेमेस्टर के लगभग चार पाँच महीने बाद आपका एग्जाम कराया जाएगा, तो उसमें भी यहाँ पर आपको तीनों को मिक्स किया गया है, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक और फिजिकल, इन तीनों को दोबारा मिक्स यहाँ पर आपके कर दिया गया है। फर्स्ट सेमेस्टर भी इसी आधार पर होगा, सेकंड सेमेस्टर भी इसी आधार पर आपके होने वाला है। तो इसके में देखिएगा अब इसमें कौन कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने होंगे। तो फर्स्ट यूनिट होगी आपकी ionic bonding, metallic bonding and weak interaction forces. Second कौन सी होगी आपकी, कोवलेंट बॉन्डिंग होगी। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। थर्ड होगा आपका एल्किनिस होगा, फोर्थ क्या होगा liquid state and solid state होगा। फिफ्थ क्या होगा यहाँ पर आपका केमिकल काइनेटिक्स एंड कैटालिसिस यहाँ पर आपका होने वाला है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और फिर यहाँ पर आप देखिएगा इसका प्रैक्टिकल एग्जाम क्या है, तो यहाँ पर ये प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड ये टॉपिक दिए हुए हैं। तो ये आपको सेकंड सेमेस्टर में ये पांचों यूनिट यहाँ पर आपको देखनी है, जो कि यहाँ पर आपके सिलेबस यहाँ पर आ जाता है। ओके, फिर आप जब सेकंड ईयर में जाएंगे तो आपको थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर देना होगा, तो उसका ये सिलेबस देखने को मिल जाता है। लेकिन अभी हमें पता है ये सभी स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स देख रहे हैं, तो अभी यहाँ पर इसको बताने की यहाँ पर जरूरत नहीं है। ओके, फिर यहाँ पर जब आप थर्ड ईयर में जाएंगे तो आपको फिफ्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर देना होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा कि फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर यानी आप जब फाइनल ईयर में जाएंगे थर्ड ईयर में, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा कोर्स है वो यहाँ पर आपका लेंथी होने वाला है, क्योंकि उसके अंदर यहाँ पर आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इतने सारे टॉपिक, फिर यहाँ पर ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के इतने सारे टॉपिक, फिजिकल केमिस्ट्री के इतने सारे टॉपिक, यानी थर्ड ईयर में आपको कुछ ज़्यादा ही यहाँ पर सिलेबस दिया जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पर आप आई होप आपको ये सब चीज़ें यहाँ पर समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर हम थोड़ा मार्किंग पैटर्न के ऊपर बात कर लेते हैं, किस आधार पर आपके सेक्शन आने वाले हैं, उस सेक्शन में कितने नंबर होने वाले हैं। और यहाँ पर ये पीडीएफ है, आपको किस प्रकार से डाउनलोड करनी है, तो इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बना रखा है। आपके जो भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, botany, zoology, तो आप सभी अपने सब्जेक्ट का डाउनलोड कर सकते हैं। इसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर तभी आपको दिक्कत आ रही है तो आप जो हमारा टेलीग्राम चैनल है AR STUDY GYAN के नाम से, आप टेलीग्राम पर सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर भी हम इस सबकी जो पीडीएफ है आपको प्रोवाइड करवा देंगे। ओके, अब यहाँ पर आप देखिएगा, ये पहले तो आ जाता है आपका इंटरनल असाइनमेंट जो आपका होने वाला है। तो इंटरनल असाइनमेंट के अंदर किस प्रकार से नंबर दिए जाएंगे, तो उसके ऊपर ये अभी हम बात करेंगे सेमेस्टर असाइनमेंट होगा जो सत्तर नंबर का आपका होने वाला है, उसके ऊपर हम इस वीडियो में बात करते हैं। तो आप अब ये देख सकते हैं कि आपका ये सेमेस्टर यहाँ पर आपका असाइनमेंट है जो कि थ्योरी एग्जाम होने वाला है, कितने नंबर का होगा आपका, ये सत्तर नंबर का होगा हर सेमेस्टर में। सेमेस्टर वन भी आपका सत्तर नंबर का होगा केमिस्ट्री सब्जेक्ट में, और जब आप सेकंड सेमेस्टर देंगे तो उसमें भी आपका केमिस्ट्री सब्जेक्ट कितने नंबर का होगा, सेमेस्टर असाइनमेंट की हम बात कर रहे हैं तो वो भी आपका सत्तर नंबर का होगा। और ये कितने घंटे का पेपर होने वाला है, तो यहाँ पर तीन घंटे का पेपर आपके ये होने वाला है। अब इसमें आपके दो सेक्शन पूछे जाएंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी। पिछले साल क्या हुआ करता था, तीन सेक्शन आते थे, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, लेकिन अब इसे कितने सेक्शन में कर दिया गया है, दो सेक्शन में यहाँ पर आपके ये हो गया है, ठीक है। और आप सबको पता ही कि अभी हमने बताया था कि हर पेपर के अंदर यहाँ पर आपकी पाँच यूनिटों से मिलकर आपका पेपर बना हुआ होगा। तो आपका जो सेक्शन ए होने वाला है, इसमें से आपके पांचों यूनिटों से कितने कितने क्वेश्चन आएंगे, दो दो क्वेश्चन आएंगे, जो कि आप देख सकते हैं। और कितने नंबर के होंगे, दो दो नंबर के आपके क्वेश्चन होंगे। तो आपको दो नंबर के आधार पर यहाँ पर आपको इसके आंसर लिखने होंगे। तो यहाँ पर आपको टोटल कितने क्वेश्चन हो जाते हैं, पाँच यूनिट से दस क्वेश्चन हो जाएंगे। और दस क्वेश्चन के दस क्वेश्चन ही करना यहाँ पर आपके लिए कंपलसरी, यानी दस में से दस क्वेश्चन ही आपको करने होंगे। एक क्वेश्चन दो नंबर का, इस हिसाब से आपका जो पहला सेक्शन है वो कितने नंबर का हो जाएगा, आपका बीस नंबर का आपका सेक्शन ए यहाँ पर आपके हो जाता है। फिर यहाँ पर आप देखिए अब ये सेक्शन बी है, जिसे आपको समझना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जरूरी रहता है, क्योंकि आपका जो सेक्शन बी है वो कितने नंबर का होने वाला है, पचास नंबर का। सेक्शन ए बीस नंबर का था, सेक्शन बी पचास नंबर का, यानी टोटल आपका सत्तर नंबर का हो जाता है ये। तो इसलिए आपको जो सेक्शन बी है उसे समझना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो आप देखिएगा अभी हमने आपको बताया था पाँच यूनिटों से मिलकर आपका पेपर बना होगा। तो इसमें क्या होगा कि हर यूनिट में से आपके कितने क्वेश्चन आने वाले, दो क्वेश्चन होंगे। आप देख सकते हैं जैसे आपको दिया जाएगा कि यूनिट नंबर फर्स्ट में आपको दो क्वेश्चन होंगे, और दोनों क्वेश्चन कैसे रहेंगे आपके, और वाले रहेंगे यानी अथवा वाले, यानी उन दो क्वेश्चन में से आपको केवल एक क्वेश्चन को ही क्या करना है, अटेम्प्ट करना है। जो आपको हर यूनिट में दो क्वेश्चन आएंगे, उन दो क्वेश्चन में से केवल आपको एक क्वेश्चन को ही अटेम्प्ट करना है। और एक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, वहाँ पर दस नंबर का होगा। तो आपको दस नंबर के आधार पे यहाँ पर आपको ये जिसके आंसर लिखने होंगे। दस नंबर का मतलब है लगभग आपको ये दो तीन चार पेजों में आपको इसके आंसर लिखने होंगे, ठीक है।
तो 10 नंबर का यहाँ पर आपका क्या होने वाला है, इसका ये क्वेश्चन यहाँ पर आपके आएंगे और ए, ए हर यूनिट में से दो क्वेश्चन आएंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है, दो में से केवल एक क्वेश्चन को ही आपको अटेम्प्ट करना है। ओके, इस हिसाब से आपके देखिएगा यूनिट सेकंड में भी आपके दो क्वेश्चन आएंगे, उनमें से एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। उसी प्रकार यूनिट थर्ड, यूनिट फोर और यूनिट फिफ्थ, यानी आपको पांचों यूनिटों में से कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, हर क्वेश्चन, हर यूनिट में से एक एक क्वेश्चन, इस हिसाब से आपके टोटल कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, आपको पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि हर यूनिट में से केवल एक क्वेश्चन को ही अटेम्प्ट करना है। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स यहाँ पर गलती कर देते हैं, वो फर्स्ट यूनिट के दोनों क्वेश्चंस कर लेते हैं और मान लीजिए उनको सेकंड यूनिट में से दोनों क्वेश्चन ही नहीं आ रहे, तो वो क्या करते हैं कि फर्स्ट यूनिट के दोनों क्वेश्चंस कर लेते हैं। लेकिन ये गलत होगा क्योंकि वो कैसे क्वेश्चन से, अथवा वाले क्वेश्चन से, ठीक है। तो आपको हर यूनिट में से दो क्वेश्चन आएंगे, उनमें से केवल एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। इस हिसाब से आपको पाँच यूनिट में से एक एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे, तो आपका पाँच यहाँ पर आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। ये मैं बार बार इसलिए दोहरा रहा हूँ क्योंकि इसकी इससे रिलेटेड जो कमेंट है, हर बार हमारे पास काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के कमेंट आते हैं, इसलिए इसे हम अच्छी तरह से बता रहे हैं कि हर यूनिट में से दो क्वेश्चन आएंगे हैं, दोनों क्वेश्चन अथवा वाले हैं, अथवा में से केवल आपको एक क्वेश्चन को ही अटैम्प्ट करना है। यहाँ पर आप देखिए यूनिट सेकंड में से भी एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया, यूनिट थर्ड में से भी एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया, यूनिट फोर्थ में से भी एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया और यूनिट फिफ्थ में से भी एक क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर लिया। यानी आपने टोटल कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए, फाइव क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट कर लिए और एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, दस नंबर का है। तो आप देख सकते हैं कि पाँच इंटू दस कितने हो गए यहाँ पर आपका पचास नंबर का आपका सेक्शन बी यहाँ पर आपके हो जाता है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक बार दोबारा दोहरा देता हूँ कि आपको हर यूनिट में से केवल एक क्वेश्चन को ही अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखिएगा, ये अभी हमने आपको बता दिया ये नंबर पैटर्न था। अब बात करते हैं हम यहाँ पर सिलेबस के ऊपर। सिलेबस से पहले आप देखिएगा ये क्या है, प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड है कि आपको ये जो आपके पचास नंबर का प्रैक्टिकल होगा उसमें क्या होगा, exercise one, second and third, ये दस दस नंबर की होगी। प्रैक्टिकल रिकॉर्ड जो आप फाइलें बनाते हैं, प्रैक्टिकल फाइलें, वो दस नंबर की होगी। वाइवा जो आपका पूछा जाता है ओरल क्वेश्चन, वहाँ पर वो दस नंबर का होगा। इस हिसाब से पचास नंबर प्रैक्टिकल एग्जाम आपके करा दिए जाते हैं, जो कि आपके कॉलेज के आधार पर यहाँ पर आपके होते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर ये सिस्टम भी यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर आप देखिएगा नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं, और यहाँ पर आपकी क्रेडिट स्कोर है उसके रिलेटेड है ये, वो हम एक सेपरेट वीडियो में हम यहाँ पर जल्दी बात करेंगे। तो अब बात करते हैं हम यहाँ पर सिलेबस के ऊपर, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को यहाँ पर इसका इंतजार था। तो केमिस्ट्री सिलेबस के अभी यहाँ पर ये है जो सिलेबस दिया गया है वो बायोलॉजी और मैथमेटिकल ग्रुप दोनों के लिए यहाँ पर होने वाला है। काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ये भी सोचते हैं कि सर मैथमेटिकल ग्रुप का अलग, केमिस्ट्री का यहाँ पर सिलेबस होता है, बायोलॉजी स्टूडेंट्स का अलग। तो हम आपको बताना चाहते हैं कि दोनों स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर सेम केमिस्ट्री का पेपर बनाया जाता है, आपको एक ही पेपर होता है, तो एक ही यहाँ पर सिलेबस आपका दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिएगा कि आपको फर्स्ट पेपर आपका कौन सा होगा, केमिस्ट्री वन होगा, आप देख सकते हैं, जो कि आपको कौन से सेमेस्टर में होगा, फर्स्ट सेमेस्टर में होगा। फर्स्ट सेमेस्टर में आपका केमिस्ट्री वन और सेकंड सेमेस्टर में कौन सा होगा, केमिस्ट्री सेकंड, उसके ऊपर भी अभी हम बात करेंगे। तो ये आपका क्या होगा, तीन घंटे का पेपर होगा, सत्तर नंबर का सेमेस्टर असाइनमेंट, तीस नंबर का इंटरनल असाइनमेंट, यानी सौ नंबर का आपका ये केमिस्ट्री वन हो जाता है।
दो सेक्शन आएंगे, सेक्शन ए सेक्शन बी। इसके तो ऊपर अभी हमने अच्छी तरह से बात करी है। फिर इसके अंदर आप देखिएगा पांच यूनिट होगी। पहली यूनिट कौन सी, एटोमेटिक स्ट्रक्चर यहाँ पर होगी और इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक दिए गए तो वहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये सभी टॉपिक्स आपको पढ़ने होंगे यूनिट नंबर फर्स्ट में। इसके साथ इसमें एक और टॉपिक दिया गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक है ये भी यूनिट नंबर वन में यहाँ पर आपके आ जाता है। फिर यहाँ पर आप देखिए यूनिट नंबर सेकंड कौन सी होगी, वो होगी आपकी पीरियोडिक टेबल और पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़। तो इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक दिए गए तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर यूनिट नंबर थर्ड आ जाएगी यहाँ पर आपकी बेसिक ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जिसके अंदर क्या होगा, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे, इलेक्ट्रॉनिक यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट होगी, ऑर्गेनिक यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रिएक्टिव होगी। तो इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक दिए गए वो भी यहाँ पर आपके लिखे हुए हैं। फिर यूनिट नंबर फोर्थ कौन सी आ जाएगी, स्ट्रियो यहाँ पर केमिस्ट्री आ जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक दिए गए हैं। फिर यूनिट नंबर फिफ्थ आ जाएगी यहाँ पर गैसेस स्टेट, यहाँ पर आप देखिएगा बिहेवियर ऑफ आइडियल गैसेस का यहाँ पर आ जाता है, यानी आदर्श गैसेस जो होती है तो उसका यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो ये आपका सेमेस्टर जो सेमेस्टर वन में आपका केमिस्ट्री वन होने वाला है उसका यहाँ पर ये सिलेबस था। तो यहाँ पर ये प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड सिलेबस आ जाता है जो कि आप देख सकते हैं, और ये आपके कॉलेज के आधार पर भी प्रैक्टिकल एग्जाम का सिलेबस तैयार होता है। उसके बाद यहाँ पर आप देखें नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके ये केमिस्ट्री सेकंड का यहाँ पर सिलेबस आ जाता है, यानी जब आप सेकंड सेमेस्टर में जाएंगे तो ये सेकंड सेमेस्टर का यहाँ पर ये दिया गया है सिलेबस। तो ये भी तीन घंटे का पेपर, वही यहाँ पर सत्तर नंबर का सेमेस्टर असाइनमेंट, तीस नंबर का इंटरनल और सौ नंबर का यहाँ पर आपका टोटल हो जाता है। वही दो सेक्शन आने वाले, section A section B. Unit number one के अंदर कौन सा होगा, आयोनिक बॉन्डिंग होगा, मेटेलिक बॉन्डिंग होगा। इसके अंदर कौन कौन से टॉपिक दिए गए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर मेटेलिक बॉन्डिंग के अंदर कौन कौन से दिए वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यूनिट नंबर सेकंड का ही आ जाता है। फिर यूनिट नंबर थर्ड का यहाँ पर देखने को मिल जाता है, यूनिट नंबर फोर्थ और ये फिफ्थ का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है पूरा सिलेबस। ओके, और यहाँ पर ये प्रैक्टिकल एग्जाम का यहाँ पर आपको सिलेबस देखने को मिल जाता है। तो इस प्रकार से ये आज पूरी जानकारी थी जो कि हमने केमिस्ट्री सब्जेक्ट के ऊपर यहाँ पर बात करी है। I hope आपको आज के वीडियो यहाँ पर पसंद आया होगा। इसके अंदर सभी डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर तभी आपके कोई डाउट क्लियर नहीं हुए हैं या कुछ आपके कन्फ्यूजन रह गई हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और ये आज हमने केमिस्ट्री के ऊपर बात करी, हमने फिजिक्स के ऊपर सेपरेट पहले ही वीडियो बना दिया था, आप देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद हम जो आपके मैथ्स सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर बनाने वाले हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। उसके बाद हम यहाँ पर आपके बॉटनी सब्जेक्ट के ऊपर भी बात करेंगे, साथ में जूलॉजी के सिलेबस के ऊपर भी हम जल्दी वीडियो आपके लिए लाने वाले, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और साथ में जिन भी स्टूडेंट है जो सिलेबस किस प्रकार से डाउनलोड करें उसके ऊपर भी हमने वीडियो बना रखा है। साथ में इस साल आप, आप जब एग्जाम फॉर्म भरेंगे तो आपको A B C I D है वो बनाना ज़रूरी है, तो वो किस प्रकार से आपको बनानी क्या होती है तो उसके ऊपर भी हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखा है, वो भी आप देख सकते हैं। हमने एक यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से रिलेटेड एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना रखी है, उस प्लेलिस्ट में आपको जितनी भी वीडियो है वो सभी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी, तो उस, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप आज की ये जो वीडियो है आपको पसंद आएगा, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत के साथ आपके लिए ये वीडियो बनाए जाते हैं, तो सभी स्टूडेंट को कमेंट करके जरूर बताना है और इस वीडियो को लाइक करना ना भूले। साथ में अपने जो फ्रेंड सर्कल है उस इस वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा, जिससे भी उनको ये इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड हो पाए। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए और सीखते रहिए।